Hello friends, welcome to EduHub online classes. तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में आपसे आंगनवाड़ी भर्ती, आंगनवाड़ी के अंदर एक नई भर्ती आई है 2023 की, उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करूंगा। किस तरीके से आपको फॉर्म अप्लाई करना है, कहां पर आप अपने फॉर्म को सर्च कर सकते हैं, ठीक है, एज क्या रहेगी इसके अंदर, क्वालिफिकेशन पाँचवीं, दसवीं और बारहवीं। अगर आप मैक्सिमम बारहवीं पास है तो आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी क्या रहने वाली है, उसके बाद मैं आपको इसके अंदर जो वैकेंसी आई है वो है सुपरवाइजर की, सहायिका की, वर्कर की और टीचर की वैकेंसी इसमें अवेलेबल है। ऑल इंडिया वैकेंसी है। इंडिया के किसी भी डिस्ट्रिक्ट, जिले, कोने से आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आंगनवाड़ी भर्ती 2023 के बारे में डिटेल में वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक एक पॉइंट आपको क्लियर कर दूंगा। अगर कहीं पर भी कोई डाउट लगे तो आप मुझे कॉल और कमेंट करके डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। तो संगठन और पदों की संख्या, आईसीडब्ल्यूडी के द्वारा यह वैकेंसी आई है। 14,560 पद है। कितने हैं? 14,560 पदों पर उपलब्ध है जो आंगनवाड़ी की नौकरी के लिए पात्र है। इसमें सुपरवाइजर, सहायक सहायिका, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और आंगनवाड़ी हेल्पर की जॉब अवेलेबल है। 14,560 पदों पर यह भर्ती, सुपरवाइजर, सहायिका, आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और हेल्पर की भर्ती। आंगनवाड़ी भर्ती हेतु क्या-क्या आपको दस्तावेज चाहिए? आधार कार्ड, दसवीं की मार्कशीट, पांचवी की अंक तालिका, विवाह पंजीकरण, बैंक डिटेल, परिचय पत्र, जन आधार कार्ड, राशन कार्ड, ये सब आपके पास होना चाहिए। ये सारे डॉक्यूमेंट अगर आपके पास नहीं है तो आप पहले से ही इन डॉक्यूमेंट को प्रिपेयर करके रख लीजिए। तो अब मैंने आपको आगे बताता हूं कि शैक्षणिक योग्यता क्या रहने वाली है, आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो क्या रहेगी। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के लिए पांचवी पास होना जरूरी है। आंगनवाड़ी सहायिका के लिए भी पांचवी पास होना जरूरी है। आंगनवाड़ी सुपरवाइजर या फिर आप पर्यवेक्षक बोल सकते हो, उसके लिए बारहवीं पास होना जरूरी है, ठीक है। जो भी भारत का नागरिक है और बारहवीं पास है तो सुपरवाइजर, आंगनवाड़ी सुपरवाइजर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आंगनवाड़ी भर्ती प्रक्रिया में आवेदन करने से पूर्व सभी महिलाएं के पास आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र यानी कि मूल निवासी बनाना अति आवश्यक है। सामान्य जाति की महिलाओं के लिए जिस जाति प्रमाण पत्र बनाने की, यानी कि जो जनरल कैटेगरी से हैं उनको जाति प्रमाण पत्र बनाने की आवश्यकता नहीं है। अब मैं आपसे आयु सीमा के बारे में बात करूं तो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो 21 मिनिमम है, 45 मैक्सिमम है। उत्तर प्रदेश यूपी सहायिका के लिए न्यूनतम आयु 21 साल न्यूनतम है और मैक्सिमम 50 साल है। मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के लिए मिनिमम एज 21 और मैक्सिमम एज 45 आपकी रहने वाली है। अब मैं आपसे सैलरी के बारे में डिस्कस करूंगा। देखो मैंने फ्रेंड्स आपको पहले ही कहा था, वीडियो का मकसद ये है कि आपको एक एक पॉइंट जो है क्लियर कर दिया जाए। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के लिए 15,500, आंगनवाड़ी हेल्पर के लिए 10,000 रुपये, आंगनवाड़ी सुपरवाइजर के लिए 22,200 रुपये आपको मासिक वेतन दिया जाएगा। एग्रीकल्चर, अ, ये मांग, आंगनवाड़ी जो सुपरवाइजर है उसमें ट्वेल्थ पास मांगा गया है, सैलरी भी 22,200 रखी गई है। ठीक है, क्लियर है आपको। उसके बाद बात करते हैं कि आपका जो ऑनलाइन अप्लाई करना है तो उसमें आपको कितने रुपए फीस लगेगी। जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट हैं उनको 250 रुपये, एससी एसटी वालों को 100 रुपये भुगतान करना पड़ेगा। और जो पेमेंट है वो आप online debit card, credit card या बैंकिंग, ऑनलाइन बैंकिंग के माध्यम से कर सकते हैं। ठीक है, आवेदन कैसे करें इसके बारे में बता दूं। I C D S, I C D S dot O dot com, W W dot I C D S dot com पर जाकर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। 30/5 यानी कि 30 मई तक आप अप्लाई कर सकते हैं। तो 30 तारीख से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, 30 तारीख से पहले ही आप अप्लाई कर दीजिएगा, जिससे आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो। तो Aanganwadi bharti I C D S dot com पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने आपको सारा प्रोसेस समझा दिया है। क्वालिफिकेशन बहुत सही है, इसके अंदर 5वीं पास है, 10वीं पास है, 12वीं पास है तो भी आप अप्लाई करें। सुपरवाइजर सहायिका वर्कर की इसके अंदर वैकेंसी आई हुई है और ऑल इंडिया वैकेंसी है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, कोई भी डाउट हो आपको, क्योंकि मेरा मकसद आपको इन्फॉर्मेशन को सही तरीके से डिलीवर करना है, कोई भी डाउट हो कॉल, व्हाट्सएप और कमेंट तीनों कर सकते हैं। जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं तीनों में आपको रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you, have a nice day.